Hello and welcome to Pathfinder. तो दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर and I welcome you all. तो वेरी वार्म गुड मॉर्निंग। तो चलिए इसके साथ आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो टॉपिक है बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है in the sense climate change and global warming. उसी टॉपिक को हम कंटिन्यू करेंगे। तो क्या क्या Green House Gases हैं और Global Warming है क्या फिनोमिना, तो इसको आज हम समझने वाले हैं। तो चलिए वक्त बर्बाद किए बगैर जल्दी से स्टार्ट कर देते हैं। तो Unacademy दोस्तों अगर आप देखें तो इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग platform है। यहाँ पे आइकनिक प्लस दोनों ही कोर्सेज आपको मिलते हैं। यहाँ पे इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स हैं, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। And at the same time जो दोस्त मुझसे पहली बार जुड़ रहे हैं उनके लिए मेरा नाम kinjal choudhary है एंड ये मेरी Unacademy प्रोफाइल है जहाँ पर आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। दोस्तों Unacademy में आप देखें तो फोर इन वन ऑफर है अट्ठाईस अप्रैल तक, तो बस कुछ ही दिन बच रहे हैं, जल्दी से यही वक्त है। तो फोर इन वन ऑफर है, आप देख सकते हैं दस हज़ार रुपये के नोट्स आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं, फिजिकल कॉपी, साथ साथ आपको लोन भी अवेलेबल है, टेन परसेंट डिस्काउंट भी मिल रहा है। एंड Subscription लेंगे तो वैलिडिटी भी एक साल की Subscription प्रीलिम्स दो हज़ार बाईस तक चलेगी, दो साल की प्रीलिम्स दो हज़ार तेईस तक चलेगी। तो ये सब बेनिफिट बस एक दिन की बात है, उसके बाद नहीं होगा आपको। आज सत्ताईस अप्रैल तो ये अट्ठाईस तक ही अवेलेबल है। जो कॉस्ट है आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, दो साल की cost for plus and iconic, तो KC10 code use करेंगे टेन परसेंट ऑफ आपको मिल जाएगी। इसके सिवा दोस्तों ऑप्शनल एंड जीएस के कॉम्बो भी आपके पास अवेलेबल है, तो KC10 code का इसमें भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। एंड ट्वेंटी एट अप्रैल से नए बैचेस भी स्टार्ट हो रहे हैं, तो जिस दिन मेगा Subscription ऑफर का आखिरी दिन है तभी से स्टार्ट हो रहे हैं। तो ये सारे नए बैचेस, महिपाल सर के भी बैचेस हैं जिसमें, तो ये सारे स्टार्ट हो रहे हैं, तो यही वक्त अप्रोप्रिएट है। अगेन फ्री टेस्ट सीरीज़ भी आप देख सकते हैं, राइज वर्ल्ड अफेयर्स pathfinder हमारी टेस्ट सीरीज़ भी है। तो ये सब KC10 से आप अनलॉक कर सकते हैं। और हर संडे को इंडिया की फ्री बिगेस्ट स्कॉलरशिप टेस्ट भी होती है। तो चलिए इसके साथ आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। तो जय हनुमान जयंती Vishwas ji, good morning, good morning, good morning Hemchand, Tangi, Akshat, Anish. तो चलिए तो दोस्तों अगर आप देखें तो सबसे पहले तो जैसा हमने पिछले क्लास में क्या देखा था, क्लाइमेट चेंज के हमने नेचुरल कॉजेज देखे थे कि भाई क्या कारण है नेचुरली भी क्लाइमेट चेंज होती है, तो वो तो हम समझ गए। लेकिन आज के युग में, आज के वक्त में जब हम क्लाइमेट चेंज कहते हैं तो हम नहीं कहते कि मिलांकोविच साइकिल से क्लाइमेट चेंज हो रही है, हम नहीं कहते कि वॉल्केनिक इरप्शन से क्लाइमेट चेंज हो रही है। आज के वक्त में जब हम बात करते हैं क्लाइमेट चेंज की, तब हम एसेंशियली बात करना चाहते हैं वो क्लाइमेट चेंज जो कि इंसानों के वजह से, इंसानों के वजह से हुआ है। तो ह्यूमन एक्टिविटी से स्पेशली Global Warming जिस क्लाइमेट चेंज के पीछे रिस्पॉन्सिबल है, आज के वक्त में हम उसी की बात करते हैं। तो आज के वक्त में क्लाइमेट चेंज जब हम कहते हैं तो दैट इज एंथ्रोपोजेनिक, यानी इंसान के द्वारा करवाया गया है, नंबर वन। और इंसान कैसे कर रहा है? तो जो फिनोमिना है वो है Global Warming. इंसान क्या कर रहा है? दुनिया को गर्म कर रहा है। क्लाइमेट चेंज दोनों तरीके से हो सकता है, इंसान गर्म करे ठंडा करे, ठंडा करेगा तो भी हो जाएगा। क्लाइमेट चेंज यानी क्या है? बदलना, ठीक है। तो अगर आप देखें तो Global Warming आज वो फिनोमिना है जिसके माध्यम से इंसान क्लाइमेट चेंज करवा रहा है। तो Global Warming क्या है? ये अर्थ का जो टेम्परेचर है, एवरेज टेम्परेचर, उसमें इंक्रीज है, एंड जिस वजह से टेम्परेचर, अर्थ की एवरेज टेम्परेचर बदल रही है, तो जो ग्लोबल एवरेज क्लाइमेट है उस वजह से वो बदल रही है। तो Global Warming अगर आप देखो तो इसको अगर हम समझें इस वक्त, तो दुनिया अगर गर्म होगी तो क्या-क्या हो सकता है आपको मालूम है, कुछ अलग नहीं बता रहा मैं, कॉमन सेंस वाली बातें हैं, अब तो सबको ही जानते ही हैं। सी लेवल क्या होगी? राइज होगी। ग्लेशियर्स क्या होंगे? पिघलने लगेंगे, तो वो सब पिघलेंगे तो सी लेवल राइज होगी। रेनफॉल पैटर्न क्या हो रही है? बदल रही है, मानसून इंपैक्टेड है। वैसे ही सारी चीजें आप देखो तो इंपैक्टेड हो रही हैं, तो रेनफॉल पैटर्न्स बदलेंगे। एक्सट्रीम इवेंट्स कहते हैं, एक्सट्रीम इवेंट्स यानी साइक्लोन। ओशन गर्म हो रहा है ना भाई, ओशन गर्म होगा तो ट्रॉपिकल साइक्लोन किस पर बेस्ड है? वो तो हीट इंजन है, हीट इंजन पर बेस्ड है। जितना ओशन गर्म होगा उतनी ज्यादा गर्म गर्म पानी मिलेगी, तो उतने ज्यादा ट्रॉपिकल साइक्लोन्स बनेंगे। तो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स, फ्लैश फ्लड्स, ये सारी चीजें, थंडर स्टॉर्म्स, हीट वेव, ये सारी चीजें ज्यादा से ज्यादा आएँगी। वैसे ही आइस कैप्स एंड ग्लेशियर्स पिघलेंगे। लाइकवाइज जो बायोस्फीयर, जो अपनी बायोस्फीयर है उसमें भी नुकसान होगा। अगर आप देखो तो जीव, उनमें आप देखोगे तो काफी ज्यादा उनकी हैबिटेट लॉस हो रही है, स्पेशली समुद्र में बहुत ज्यादा ऐसे देखने मिल रहा है। तो जो मछलियां कुछ आप देखोगे कि मान लीजिए ये सब ट्रॉपिकल लैटिट्यूड में, या फिर मान लीजिए ये गर्म पानी के इक्वेटोरियल ट्रॉपिकल लैटिट्यूड में, इक्वेटर के ऊपर मान लीजिए 6 डिग्री 8 डिग्री वाले लैटिट्यूड में रहते थे। इसको मैं फिर से ही दिखाता हूं दूसरी जगह पे। मान लीजिए कुछ इस प्रकार से देखिए, ये मान लीजिए इक्वेटर है, ये मान लीजिए ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, ये मान लीजिए आर्कटिक सर्कल है, ठीक है। तो जो जीव, जो जीव पहले कुछ ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल पानी में रहा करते थे, अब क्या हो जाएगा? अब ये पानी क्या हो रहा है, ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल, ये नॉर्मल से गर्म हो रहा है, है ना। अगर ये गर्म होगा पहले जिस टेम्परेचर था उससे गर्म हो रहा है, तो ये जीव, पानी के जीव ऐसा देखने में पाया गया है, ये अब नॉर्थवर्ड शिफ्ट कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि सेम टेम्परेचर का पानी अब उसको नॉर्दर्न लैटिट्यूड पे मिल रहा है, क्योंकि टेम्परेचर क्या हो रही है, गर्म हो रही है। अच्छा, अगर कोई लोकेशन इंडिया जैसा है, यानी कि ज्यादा शिफ्ट करने को जगह ही नहीं है, कॉन्टिनेंट शुरू हो गया, तो वो जीव क्या करेगा, वो जीव क्या करेगा, वो मछली क्या करेगी? ऑब्वियसली उसके पास जगह नहीं है तो वो तो मर जाएगी। तो वही हो रहा है भाई, और कुछ नहीं हो रहा है। वैसे ही आप देखोगे क्लाइमेट चेंज हो रही है, तो उस वजह से जो Global Warming हो रही है उससे बाकी ट्रॉपिकल फॉरेस्ट भी, वो सब भी काफी तेजी से नुकसान उनको भी देखने मिल रहा है, वो भी पहले की तरह अब ज्यादा नहीं है। तो ये सारे एनिमल पॉपुलेशन अगर आप देखो तो गायब होती जा रही है। लाइकवाइज आप देखें तो ट्रॉपिकल डिजीज जो थे, जो पहले सिर्फ ट्रॉपिकल लोकेशन तक सीमित थे, अब वो बाकी के लैटिट्यूड्स में भी फैल रहे हैं। जैसे आप देखोगे ना मलेरिया वगैरह पहले जहां ट्रॉपिकल लैटिट्यूड्स में ही ज्यादा दिखते थे, लेकिन अब ट्रॉपिकल क्लाइमेट ऊपर के लैटिट्यूड्स में भी रेप्लिकेट हो रही है। तो इस वजह से क्या होगा, इस वजह से ये होगा कि मलेरिया जो पहले कुछ 30 डिग्री लैटिट्यूड तक ही देखने मिलते थे, मच्छर, मच्छर जो मच्छर थे वो 30 डिग्री लैटिट्यूड तक देखते, देखने मिलते थे, अब वो ऊपर के लैटिट्यूड में दिखेंगे। तो इस प्रकार की कई ट्रॉपिकल डिजीजेज हैं, वो जो नेग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिजीजेज थी, हो सकता है आने वाले दिनों में वो बाकी के इलाकों में भी फैलनी शुरू कर जाएं। कोरल रीफ्स आपको तो बताया ही है, कोरल रीफ क्या होती है, ब्लीचिंग कर रही है उनकी। प्लैंकटन, ओशन गर्म हो रहे हैं, ओशन गर्म होंगे तो फाइटोप्लैंक्टन क्या होगा, डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन कम होगा, तो प्लैंकटन लाइफ को नुकसान हो जाएगी। तो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन कम हो रही है तो प्लैंकटन का भी लॉस हो रहा है। तो यही कुछ चेन ऑफ इवेंट्स भी आपको दिया है, शंकर में ही आप देखेंगे आपको मिल जाएगा। तो शंकर में आप देख सकते हैं, तो चेन ऑफ इवेंट्स देखिए कैसे दिया है उन्होंने। इंसान फॉसिल फ्यूल का इस्तेमाल करता है, जिस वजह से green house gases like carbon dioxide atmosphere में बहुत ज्यादा हो जाते हैं, जिस वजह से अर्थ क्या हो जाती है, गर्म हो जाती है। गर्म होने से क्लाइमेट चेंज होता है। क्लाइमेट चेंज होगा, गर्म होने पे सबसे पहले तो ग्लेशियर पिघलने लगेंगे, ग्लेशियर पिघलेंगे तो राइज इन सी लेवल होगा, सी लेवल राइज होगी तो बांग्लादेश जैसे जो भी लो लाइंग कोस्टल लैंड्स हैं या मालदीव जैसे जो कोरल आइलैंड्स हैं, सबसे पहले वो डूबना शुरू करेंगे और उसके बाद उन इलाकों का जो इकोसिस्टम था वो भी डिस्ट्रॉय हो जाएगा। मालदीव का कोरल इकोसिस्टम डिस्ट्रॉय हो जाएगा, बांग्लादेश का मैनग्रोव इकोसिस्टम डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो यही चेन ऑफ इवेंट्स आप देखोगे बुक में भी आपको मिलेगा। तो आई होप आपको अब समझ आ गया। चलिए तो अब कुछ कंसेप्ट देख लेते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट के।
Yes yes yes, I have been studying these since class 8। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, इसलिए मैं भी इस पर ज़्यादा फोकस नहीं कर रहा हूँ। ग्रीन हाउस इफेक्ट देखते हैं, इसमें हो सकता है आपको कुछ नया सीखने मिल जाए। चलिए, तो ग्रीन हाउस इफेक्ट अगर आप देखें तो नेचुरली अकरिंग फिनोमिनन है। तो कुछ गैसेस होते हैं, कुछ मॉलिक्यूल होते हैं, उनका मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर ऐसा होता है कि वो हीट एब्जॉर्ब करने में सक्षम होते हैं। सब मॉलिक्यूल नहीं कर सकते, ऐसा मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर होना चाहिए कि वो हीट एब्जॉर्ब कर सके। तो वो गैसेस जिनका मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर उस प्रकार का है कि वो हीट एब्जॉर्ब कर पाए, वो क्या कहलाते हैं? Green house gases. तो ग्रीन हाउस एक नेचुरली अकरिंग फिनोमिना है। अर्थ में ऑलरेडी ऐसे गैसेस हमेशा से रहे हैं। फॉर एग्जांपल कार्बन डाइऑक्साइड। तो कार्बन डाइऑक्साइड अर्थ में रहता है। ऐसा कहते हैं कि इस वक्त एवरेज ग्लोबल टेम्परेचर पृथ्वी की कितनी है? 15 डिग्री सेल्सियस है। पर यदि आप एटमॉस्फेयर से CO2 निकाल दो तो अर्थ की एवरेज टेम्परेचर माइनस सत्रह डिग्री सेल्सियस हो जाएगी एंड अर्थ का टेम्परेचर बहुत लो हो जाएगा और लाइफ सस्टेन करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो ये नेचुरल फिनोमिना भी है green house effect, atmospheric gases हैं जो पृथ्वी को गर्म करते हैं। तो ग्रीन हाउस गैसेस क्या हैं? ये वो गैसेस हैं जो कि एटमॉस्फेयर को गर्म कर सकते हैं। ये इंफ्रारेड रेडिएशन एब्जॉर्ब करने में सक्षम होते हैं। क्यों ऐसा नाम, ऐसा नाम क्यों ग्रीन हाउस गैसेस? ऐसा नाम इसीलिए है दोस्तों क्योंकि जो अपर लैटिट्यूड्स थे, स्पेशली आप देखोगे 70 डिग्री 60 डिग्री लैटिट्यूड्स के आसपास, वहां पर क्या होता है, सनलाइट बहुत कम आती है। इंटेंसिटी सनलाइट की क्या होती है, बहुत कम होती है। क्यों? क्योंकि सन की लाइट जो होती है बहुत ज्यादा तिरछी आती है ना। अपर लैटिट्यूड्स में क्या होता है, सन की लाइट आप देखोगे तो बहुत ज्यादा तिरछी रहती है, इतने पार्ट में सीधी सीधी पड़ती है और यहां पर आप देखोगे तो बहुत ज्यादा तिरछी हो जा रही है, यानी कि बहुत ज्यादा डिस्ट्रीब्यूट हो जा रही है, तो इंटेंसिटी बहुत कम हो जाती है। सही बात है। तो इस वजह से क्या होगा, अगर इंटेंसिटी कम हो जाएगी तो, तो अगर सन की लाइट तिरछी हो जाएगी तो एग्रीकल्चर वगैरह में सन की रोशनी जितनी चाहिए उतनी नहीं आएगी, तो इसलिए ठंडा भी रहेगा ये इलाका। तो क्या किया जाए, गर्म करना होगा, अनुकूल बनाना है यदि वातावरण वहां पे एग्रीकल्चर करने के लिए, तो इस ठंडक में तो आप एग्रीकल्चर नहीं कर सकते, तो क्या करोगे, गर्म करोगे। तो कैसे करोगे? तो ये लोग क्या किया करते थे, इन इलाकों में अपर लैटिट्यूड्स में बड़े-बड़े घर बनाते थे, जिस घर का जो सीलिंग होता था वो कांच का होता था। इस घर का सीलिंग कांच का होता था, ये ग्लास का होता था। और ग्लास के होने से ये क्या होती थी, सन की लाइट आती थी और ये सन की लाइट आने के बाद निकल नहीं पाती थी, ट्रैप हो जाती थी और इस वजह से ये घर क्या हो जाते थे, गर्म हो जाते थे और इसके अंदर खेती बाड़ी की जाती थी। इसी को कहते थे ग्रीन हाउस। क्यों? अंदर में ग्रीनरी रहती थी, खेती होती थी। तो वहीं से आया कंसेप्ट ऑफ ग्रीन हाउस, तो वहीं से आया इफेक्ट, ग्रीन हाउस इफेक्ट। तो होता यूँ है, होता यूँ है। तो ये देखिए, आप अगर देखो तो ये जिफ देखिए, यहाँ पे सन की लाइट अर्थ आ रही है, एटमॉस्फेयर को पेनिट्रेट की, अर्थ ने क्या किया, जमीन ने रिफ्लेक्ट किया इसमें से। वापस देखिए, सन की लाइट रीचेज अर्थ, अर्थ ने क्या किया, कुछ एनर्जी को तो वापस स्पेस में रिफ्लेक्ट किया, सम एनर्जी एटमॉस्फेयर ने निकलते टाइम ही एब्जॉर्ब कर लिया, और यही मोस्ट ऑफ द हीट अगर आप देखो तो अर्थ की एटमॉस्फेयर एब्जॉर्ब कर लेती है। इसी को कहते हैं Global Warming. यही है ग्लोबल, यही अगर ज्यादा होने लग जाए नॉर्मल से तो उसको कहेंगे Global Warming. और ये जो फिनोमिना हुआ this is green house effect. तो ध्यान से देखिए होता क्या है, सन की रेडिएशन निकली, क्लियर एटमॉस्फेयर से पास की, पेनिट्रेट करके पृथ्वी पर आ गई, जमीन पर। जब ये आ गई जमीन पर तो most of the radiation earth ने एब्जॉर्ब कर लिया और सरफेस क्या हो गई, गर्म हो गई। ठीक है, अब जो ये सरफेस गर्म हुई, धीरे धीरे ये हीट रेडिएट करेगी। तो ये जो हीट रेडिएट कर रही है इसमें से कुछ रेडिएशन तो आप देखोगे कि भाई <clears throat> अर्थ से निकलती है, तो कुछ तो निकल पाती है, लेकिन मेजर पार्ट आप देखोगे निकलते टाइम एटमॉस्फेयर में कहीं एब्जॉर्ब हो जाती है कुछ देर के लिए। बाद में एटमॉस्फेयर भी स्पेस में रेडिएट कर देगा, पर कुछ देर के लिए उस एनर्जी का स्टे टाइम अर्थ के एटमॉस्फेयर में होगा। तो यही है ग्रीन हाउस इफेक्ट। आइए इसको हम समझते हैं, इसी को हम देखते हैं। तो कुछ ऐसे देखिए, तो सन से आप देखोगे एनर्जी निकल रही है। ये जो एनर्जी निकल रही है ये कैसी एनर्जी है, एक साथ हीट निकल रही है। तो ये कौन सी एनर्जी है, हाई एनर्जी है, है ना, एक साथ हीट निकल रही है। तो जो अर्थ पे इनकमिंग सोलर रेडिएशन है वो सन से आ रहा है, वो कैसा रेडिएशन है, हाई एनर्जी है, सही बात है। तो हाई एनर्जी, एनर्जी अगर आप देखो तो it is inversely proportional to the wavelength, is equal to H C by lambda. शायद कभी पढ़ा हो, नहीं पढ़ा तो कोई बात नहीं, याद रखिएगा एनर्जी क्या होती है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वेवलेंथ होती है। ये लैम्डा मतलब वेवलेंथ। तो हाई एनर्जी है यानी लो वेवलेंथ है। तो लो वेवलेंथ रेज अगर आप देखो तो वो तो अर्थ के एटमॉस्फेयर को पेनिट्रेट कर जाती है, कुछ आपकी गाड़ी के जैसी। गाड़ी आपने देखा होगा क्या हो जाता है, इसको धूप में छोड़ दो थोड़ी देर, क्या हो जाता है, अंदर की सीट गर्म हो जाती है। तो इनकमिंग सोलर इंसोलेशन अगर आप देखो वो कैसी होती है, वो अगर आप देखो तो लोअर वेवलेंथ की होती है। तो ये क्या है, लोअर वेवलेंथ, ठीक है। अब पृथ्वी क्या हो रही है उस हीट से एब्जॉर्ब कर रही है, पृथ्वी गर्म होती जा रही है, जमीन गर्म हो रही है, गर्म होके क्या करेगी, धीरे धीरे वो भी हीट रेडिएट करेगी। लेकिन इनकमिंग तो एक साथ आ रही थी, पृथ्वी तो धीरे धीरे गर्म हो रही है, धीरे धीरे हीट रिलीज कर रही है। तो इसकी तुलना में, इसकी तुलना में पृथ्वी से जो एनर्जी निकल रही है वो कैसी है, लोअर एनर्जी, यानी कैसा वेवलेंथ, एनर्जी तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वेवलेंथ, अगर एनर्जी लोअर है तो वेवलेंथ लॉन्गर है ना, लॉन्गर वेवलेंथ, सही बात है। तो आप अगर देखो तो पृथ्वी से जो एनर्जी निकली वो कैसी निकली फिर, ये अगर आप देखो तो आउटगोइंग थी, outgoing soul, outgoing terrestrial radiation, incoming solar insolation sun से आ रहा था, आउटगोइंग जमीन रेडिएट कर रही है, तो आउटगोइंग टेरेस्ट्रियल रेडिएशन, सही बात है। तो ये आउटगोइंग टेरेस्ट्रियल रेडिएशन क्या होगा, ये अगर आप देखोगे तो ये शॉर्टर वेवलेंथ होगी, है ना। तो अब अगर आप देखो तो जो एटमॉस्फेयर है वो आपकी गाड़ी के कांच की तरह क्या करता है, कांच कैसे इनकमिंग सोलर रेडिएशन को आने देती है, क्योंकि वो लोअर वेवलेंथ की होती है। लोअर वेवलेंथ के लिए वो ट्रांसपेरेंट है, अंदर आ जाता है, फिर गाड़ी गर्म हो जाती है, पर जब वो हीट निकलना चाह रही है तो धीरे-धीरे हीट करके गाड़ी की सीट्स उस हीट को छोड़ रही हैं, तो रिलेटिवली वो शॉर्टर वेवलेंथ के हैं। अब तो उस शॉर्टर वेवलेंथ को निकलने नहीं देता कांच, क्या करता है, ट्रैप करके रखता है। तो एटमॉस्फेयर भी कुछ वैसे ही उस हीट को ट्रैप करके रखता है जो कि शॉर्टर वेवलेंथ के होते हैं। तो this is, this is Global Warming.
क्लियर है? तो दिस इज Global Warming। तो दिस इज अपना ग्रीन हाउस इफेक्ट। तो ग्रीन हाउस इफेक्ट यही है। तो this is green house effect. तो ग्रीन हाउस इफेक्ट का ही एक आउटकम है Global Warming। जब आप एटमॉस्फेयर में वो गैसेस जो कि हीट एब्जॉर्ब कर सके उनकी मात्रा बढ़ा दो तो वो क्या हो जाएगी, Global Warming हो जाएगी। अब कार्बन डाइऑक्साइड थोड़ा सा था तो वो थोड़ा हीट ट्रैप करता था, अब ज्यादा हो जाएगा तो ज्यादा हीट ट्रैप करेगा। तो ये आपको आई होप क्लियर हो गया। तो अब अगर आप देखें तो हम देखने वाले हैं कुछ टर्म Global Warming पोटेंशियल। तो अब गैसेस कौन कितनी ज्यादा Global Warming करते हैं ये कैसे मुझे पता चले? कोई यूनिट तो होना चाहिए ना, कोई यूनिट तो होना चाहिए। तो वो यूनिट के लिए क्या किया गया है, तो Global Warming पोटेंशियल एक मेजर है। ये क्या करता है कि कोई गैस कितना ज्यादा Global Warming कर सकता है compare to the same amount of carbon dioxide, उसको कहते हैं Global Warming पोटेंशियल। कुछ ऐसे समझिए, यदि मैं एटमॉस्फेयर में एक केजी CO2 छोड़ूं, एक केजी सल्फर हेक्साफ्लोराइड छोड़ूं, तो ऐसा देखा जाएगा अगर एक केजी CO2, एक केजी CO2 अगर वन यूनिट हीट एब्जॉर्ब करेगी तो सल्फर हेक्साफ्लोराइड SF6 उसकी यदि मैं एक केजी यूनिट रखूं तो वो वन यूनिट हीट एब्जॉर्ब नहीं करेगी, वो 23,900 यूनिट हीट एब्जॉर्ब करेगी। तो ये क्या है? This is Global Warming potential, यानी कि सेम अमाउंट ऑफ गैस यदि सेम टाइम पीरियड के लिए मैं छोड़ दूं, यूजुअली 100 इयर्स, तो वो कितना हीट एब्जॉर्ब कर सकती है, इसी को कहते हैं Global Warming पोटेंशियल। तो ये टर्म बार-बार आपके न्यूज में रहेगा, क्या है इसका Global Warming पोटेंशियल इतना है, इतना है, इतना है। तो ये आई होप सबको समझ आया। तो देखिए, कोई भी गैस कितना ज्यादा क्लाइमेट चेंज या Global Warming करवा सकती है ये आपको मेजर करना है। तो Global Warming को कितना मेजर कर सकती है ये हम नापते हैं उसके दो पैरामीटर्स से। पहला पैरामीटर है Global Warming पोटेंशियल, जो मैंने जस्ट अभी डिस्कस किया। ये बताती है कि CO2 की तुलना में वो कितना ज्यादा हीट एब्जॉर्ब कर सकती है, कितना टाइम्स। दूसरा है लाइफ टाइम। लाइफ टाइम हुआ कि वो कितने टाइम तक एटमॉस्फेयर में रहती है, जितने देर तक वो एटमॉस्फेयर में रहेगी उतनी दिनों तक वो एटमॉस्फेयर में हीट एब्जॉर्ब करती रहेगी। जैसे वाटर वेपर है, वाटर वेपर क्या होता है? वाटर साइकिल से जो एटमॉस्फेयर में वाटर वेपर घूम रहा है 10 दिन 12 दिन महीने भर में वापस जमीन पर आ जाता है। तो स्टे टाइम क्या है इस गैस का, लाइफ टाइम क्या है इस गैस का, बहुत कम है। वहीं अगर आप देखो कार्बन डाइऑक्साइड, आज जो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ा वो 100 साल तक एटमॉस्फेयर में रहता है। कार्बन साइकिल से वो अगर आप कार्बन साइकिल देखो तो वो जो एटमॉस्फेरिक CO2 रिसाइकल होके जमीन पे आने में करीबन 100 साल लग जाते हैं। तो एक बार कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ दो तो उसकी लाइफ टाइम कितनी है, 100 इयर्स। मतलब क्या हो गया कि नेचुरल प्रोसेसेस के माध्यम से वो गैस को वापस अपने एटमॉस्फेरिक रिजर्वायर से निकलने में, वापस एटमॉस्फेरिक रिजर्वायर से निकल के पृथ्वी में आने में कितना वक्त लगता है, वो क्या है, उसका लाइफ टाइम है। तो आप अगर देखो तो कार्बन डाइऑक्साइड की Global Warming पोटेंशियल कितनी है, 1, क्योंकि वो तो पैमाना है, उसी के टाइम्स में हम नापते हैं कार्बन डाइऑक्साइड का कितना गुना बाकी का है, तो कार्बन डाइऑक्साइड को 1 मान के चलते हैं। और इसकी लाइफ टाइम कितनी है, 100 साल, लगभग 100 साल ये एटमॉस्फेयर में रहता है। मीथेन अगर आप देखोगे तो इसकी Global Warming पोटेंशियल कितनी है, 21, लाइफ टाइम कितना, 12 साल आपको एटमॉस्फेयर में दिखेगा। फिर है नाइट्रस ऑक्साइड 310, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन 140 से 11700 के बीच में है, परफ्लोरोकार्बन 6500 से 9200 के बीच में, एंड सल्फर हेक्साफ्लोराइड 23900। तो आपको क्या करना है, ये ऑर्डर याद होनी चाहिए, है ना, कौन कितना ज्यादा Global Warming पोटेंशियल है, आपको गैसेस की ऑर्डर आपको ये याद रखनी है। तो सबसे ज्यादा कौन है, सल्फर हेक्साफ्लोराइड है, आपको ये याद रख लेना है। इसके सवाल एक टाइम में काफी पूछे जाते थे, तो ये याद रखिएगा। बाकी कार्बन डाइऑक्साइड 1, मीथेन 21, तो रफ आइडिया आपको होना चाहिए अगर गैसेस को अरेंज करना हो ऐसे तो किस तरीके से आप करेंगे। तो आइए कुछ Green House Gases को देख लेते हैं। तो आज सब तो नहीं देख पाएंगे, काफी गैसेस हैं, black carbon, brown carbon, climate forcings. चलिए तो आज जल्दी से एक देख लेते हैं। पहला जो Green House Gas है वो है वाटर वेपर। तो अगर आप देखें पृथ्वी में ओवरऑल सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूटर ग्रीन हाउस इफेक्ट में कौन है? वो है वाटर वेपर। तो वाटर वेपर क्योंकि इसकी, क्योंकि इसकी तादाद बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा साइज, बहुत ज्यादा वॉल्यूम में वाटर वेपर एटमॉस्फेयर में है, वाटर वेपर के मॉलिक्यूल्स एटमॉस्फेयर में बहुत ज्यादा हैं, इस वजह से वाटर वेपर क्या है, बिगेस्ट ओवरऑल कंट्रीब्यूटर है। लेकिन ह्यूमंस डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल नहीं है, नेचुरली वाटर वेपर एटमॉस्फेयर में पाया जाता है। तो ऐसा नहीं कि इंसान जबरदस्ती वाटर वेपर डाल रहा है। हाँ, अब क्या हो रहा है कि हम एटमॉस्फेयर में बाकी green house gases like CO2 बढ़ा दे रहे हैं, वो बढ़ा दे रहे हैं तो क्या होगा, पृथ्वी गर्म हो रही है, गर्म होगी तो ओशंस गर्म होंगे, ओशंस गर्म होंगे तो इवेपोरेशन ज्यादा होगा, ज्यादा होगा तो एटमॉस्फेयर में वाटर वेपर बढ़ जाएगी। तो हाँ, घुमा के कान पकड़ो तो कह सकते हैं इंसान, इंसान भी वाटर वेपर बढ़ा रहे हैं, पर डायरेक्टली नहीं, इनडायरेक्टली। वाटर वेपर खास दिक्कत नहीं है क्योंकि ये बहुत तुरंत, बहुत जल्दी आप देखो तो एटमॉस्फेयर से रिसाइकल करके पृथ्वी में पानी के रूप में, स्नो के रूप में गिर जाता है एंड रेनफॉल या स्नोफॉल हो जाता है, तो एटमॉस्फेयर में ज्यादा देर वाटर वेपर रहता है नहीं, तो इसलिए खास दिक्कत वाटर वेपर से तो नहीं है। नेक्स्ट आप देखो तो कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड अगर आप देखो तो मेन ग्रीन हाउस गैस है आज के टाइम में, जो कि इंसान के द्वारा global warming, anthropogenic global warming अगर हो रही है तो उसके लिए मेन गैस कौन सी रिस्पॉन्सिबल है, कार्बन डाइऑक्साइड। तो कार्बन डाइऑक्साइड अगर आप देखें तो एटमॉस्फेयर में नेचुरली प्रेजेंट है, पहले भी थी अभी भी है, लेकिन अब क्या हो रही है, अब इंसान एटमॉस्फेयर में CO2 की तादाद बढ़ाते जा रहे हैं दो तरीके से। एक तो रिलीज बहुत ज्यादा CO2 कर रहे हैं और दूसरा एटमॉस्फेयर से CO2 खींचता कौन था, जंगल। जंगल क्या कर रहे हैं, काट रहे हैं, तो डिफॉरेस्टेशन हो रहा है। तो जो उसके सिंक्स थे, सिंक यानी जहां पे CO2 आके जमता था, जंगल में ही ऑर्गेनिक मैटर में जमता था, बायोमास बन जाता था। अब वो जंगल आप हटा दे रहे हो तो क्या हो रहा है, डिफॉरेस्टेशन कर रहे हो, तो इस दौरान कार्बन डाइऑक्साइड एटमॉस्फेयर से रिमूव हो जा रहा है। तो अब अगर मैं आपसे पूछूं मेन सोर्सेज क्या हैं, कहां से कार्बन डाइऑक्साइड एटमॉस्फेयर में पहुंचती है, मेन प्रमुख कारण क्या है, तो भैया सीधा कारण एक सबको मालूम है, कंबशन। कंबशन करो फॉसिल फ्यूल का, फिर वो चाहे बिजली बनाने के लिए करो थर्मल पावर प्लांट में, फिर वो चाहे गाड़ी चलाने के लिए ट्रांसपोर्टेशन में करो, फिर वो चाहे इंडस्ट्रीज को चलाने के लिए इंडस्ट्रियल प्रोसेस में करो। अगर फॉसिल फ्यूल बर्न करोगे तो कार्बन है, तो कार्बन जलेगा, कार्बन डाइऑक्साइड बन के एटमॉस्फेयर में जाएगा। तो क्या करो, अगर मैं हाइड्रोजन बेस्ड फ्यूल इस्तेमाल करूं तो तो इसमें कोई कार्बन है? नहीं है, तो ये तो सीधा जलेगा, H2O बनेगा। जलना इज ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन को ही जलना कहते हैं। तो H2O2 मिलके H2O बनेगा एंड वो कोई कार्बन डाइऑक्साइड नहीं रिलीज करेगा, तो वो क्या है? रिलेटिवली, रिलेटिवली क्या, इट इज क्लीन एनर्जी। चलिए इसके सिवा आप देखें तो कई इंडस्ट्रियल प्रोसेस ऐसे होते हैं जिसमें बिना कंबशन के भी CO2 रिलीज हो जाता है, like cement industry. Cement industry carbon dioxide release करती है सीमेंट बनाते टाइम। वैसे ही स्टील, स्टील में अगर आप देखोगे तो स्टील में जब स्टील बनती है, रिफाइनरी होती है, तो उस दौरान आप देखोगे स्टील मिल्स में क्या करते हैं, आयरन ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म में है, है ना, तो इसको कार्बन के साथ मिलाते हैं तो ये Fe plus CO2 बन जाता है। तो इस प्रकार से कोई कंबशन नहीं हो रहा है, यहाँ पे कोकिंग ग्रेड कोल डाला है बस। ये कोकिंग ग्रेड कोल क्या कर रहा है, आयरन को रिड्यूस कर रहा है, है ना, और उससे ऑक्सीजन खींच लेता है और CO2 बना देता है। तो ये क्या है, ये भी कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करता है। फिर आप देखो तो मीथेन वगैरह भी है, नाइट्रस ऑक्साइड भी है, तो ये सब हम कल देखते हैं, यहाँ से हम कल देखेंगे, पर्टिकुलेट मैटर भी देखेंगे एंड उसके बाद क्लाइमेट फोर्सिंग्स क्या है और कुछ मेजर्स हैं, आईपीसीसी का डेटा है, ये सब देखेंगे जो आपको याद रखना है। तो कल इतना करेंगे, उसके बाद हम global environmental convention topic start कर देंगे, एनवायरमेंटल कन्वेंशन स्टार्ट कर देंगे। तो सारे एनवायरमेंटल कन्वेंशंस को हम कवर करेंगे क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में। तो बस कल भर ये कर रहे हैं, परसों से वापस ग्लोबल एनवायरमेंटल कन्वेंशन से एंड फिर एनवायरमेंटल लेजिस्लेशंस करेंगे। एक, एक एसिड रेन, एसिड, एसिड रेन हो गया है आपका, तो, आ, ओजोन डिप्लीशन, ओजोन डिप्लीशन कैसे हो रही है वो भी हम देखेंगे, कैसे क्लोरोफ्लोरोकार्बन रिस्पॉन्सिबल हैं इसके लिए। तो यही टॉपिक बच रहा है, यही टॉपिक बच रहा है, तो यही है, ठीक है। तो ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलिए चलिए, तो फिर कल मिलते हैं, कल मिलते हैं सेम टाइम। आज की क्लास यहीं पर रोकते हैं। तो thank you so much for joining. बाकी आपको बता दूं, जब भी Unacademy आए यूज द कोड KC10, क्योंकि इससे सिर्फ 10% ऑफ नहीं मिलता, बेस्ट मेंटरशिप मिलेगी, डायरेक्ट हैंड होल्डिंग मिलेगी, बेस्ट नोट्स मिलेंगे, और जो गाइडेंस है वो सारे सब्जेक्ट्स ऑफ GS, SA and geography optional को कवर करती है। तो thank you so much for joining and have a great day.